तो लीजिए सुनिए नवतेज सिंह जी की कहानी कोट और मनुष्य। घर में रजाइयाँ सिर्फ तीन ही थी और वह भी पुरानी फटी हुई सी और ऊपर से बला की ठंड पड़ रही थी। रोज बीच वाले भाई बहन एक रजाई में सोते, सबसे बड़ी सीतो और सबसे छोटी मुन्नी दूसरी में, तीसरी में उनका पिता मास्टर ईशरदान। उनकी माँ भगवती खेस जोड़ जोड़ कर दरी ऊपर लेकर कुछ जोड़ तोड़ कर लेती थी, पर कुछ दिनों से लगातार रात को ठंड लगने के कारण सारे सारे दिन उसका शरीर टूटता रहता था और उसका हिलने तक को जी नहीं करता था। छोटे तीन तो सो गए थे, पर बड़ी सी तो जाग रही थी। उसे खांसी उठी हुई थी, ऊपर का सांस ऊपर और नीचे की सांस नीचे। यह नामुराद खांसी बहुत समय से इस तरुण अवस्था में भी उसका पीछा नहीं छोड़ रही थी। पूरे दो बरस से खांसी जुकाम का यमदूत उससे चिपटा हुआ था। एक बार मास्टर ईशरदान ने अपनी किसी शागिर्द के डॉक्टर पिता से बिना फीस सीतो का मुआयना कराया था। डॉक्टर ने बताया था, इसके गले का ऑपरेशन बहुत ही ज़रूरी है, अगर और कुछ इस तरह गफलत की तो इसे कानों से कम सुनाई देने लगेगा और इसके दिल पर भी पूरा असर पड़ेगा। डॉक्टर ने सीतो को रोज दूध, अंडे, पत्ते वाली सब्जियां, फल और विटामिन की गोलियां खाने के लिए कहा था, पर सीतो दो बरस से इसी तरह खांस रही थी। बनफशे के अतिरिक्त वह ऊपर से उसके लिए और कुछ दवा नहीं ला रहा था। ऑपरेशन हर रोज, दूध, अंडे, फल दो बरस से, और तो और वह अपने सत्तर रुपये मासिक वेतन में घर के लिए एक रजाई भी तो मोल नहीं ले सका था। सीतो, सीतो, सीतो ने सुना नहीं, शायद खांसी के कारण। डॉक्टर ने कहा था अगर गले का ऑपरेशन जल्दी ना हुआ तो इसके कानों पे भी असर पड़ जाएगा। सीतो की माँ चौका बर्तन निपट का निपटा कर आ गई और अपनी चारपाई पर फटे पुराने खेसों और दरियों को जोड़ने लगी। सीतो की माँ, आज तो मेरी ही रजाई ले लो, मैं खेसों में सो जाऊंगा। नहीं जी, मैं तो सारे दिन घर में धूप सेकती रहती हूँ और आप सवेरे तड़के इन तीन कपड़ों में इतना फासला तय करके दूसरे गांव में पढ़ाने जाते हैं और फिर स्कूल से भी आगे राय साहब के बंगले में ट्यूशन पढ़ाकर कहीं देर सांझ को लौटते हैं। अगर रात को भी आपको थोड़ा सा रजाई का आराम ना मिला तो सवेरे कैसे इस कठिन समय की चक्की को पीसेंगे? भगवती आज सारे दिन ठंड में बच्चों के कपड़े और जो भी भरे भले बुरे बिस्तरे थे घर में थे उन्हें धोती रही थी और अब उसका जोड़ जोड़ दुख रहा था, पर फिर भी वह बारी बारी अपने हर बच्चे के ऊपर साथे की रजाइयाँ ठीक ठाक करने लगी तीन कपड़ों से, और मास्टर ईशरदास को अपनी रजाई में भी कपकपी आने लगी। सवेरे तड़के वह तीन कोस चलकर अपनी नौकरी पर पहुंचता था।
कितने ही बरसों से उसके पास कोट नहीं था, स्वेटर भी नहीं था। स्कूल पहुंचकर पहले घंटे में वह हाजिरी लगाने के लिए कलम भी अपनी उंगलियों से नहीं पकड़ सकता था। पहले तो शाम को वह समय से लौटने के कारण ठंड से बच जाता था, पर अब उसे, उसने जो सौ सिफारिशें भिजवाकर राय साहब के पुत्र को ट्यूशन ले ली थी, स्कूल से छुट्टी होने के बाद एक कोस की दूरी पर राय साहब के बंगले में राय जादा को पढ़ाने जाता था और वहां पहुंचने पर राय जादा कौन सा पहले से पढ़ने के लिए तैयार बैठा होता था। कभी वह फुर्सत से चाय पी रहा होता तो कभी उसके लिए कोई खास पकवान बन रहा बन रहा होता और उसे खाने के बाद ही वह मास्टर के पास आता। सो यद्यपि रायजादे को एक घंटे ही पढ़ाना होता था, पर पूरे दो घंटे उसे राय साहब के बंगले में रहना पड़ता था। इस दो कोस के चक्कर में दो घंटे की माथा पच्ची और रात पड़े लौटने पढ़ाते लौटते हुए सवेरे की तरह फिर दांत किटकिटाने का मूल्य उसे पंद्रह रुपये मासिक मिलता था। और वह ट्यूशन सिर्फ तीन महीने के लिए थी। पंद्रह तिये पैंतालीस, एक रजाई तो आखिर बन ही जाएगी सीतो की माँ के लिए, और सीतो के ऑपरेशन की फीस भी शायद निकल आए। मार्च तक डॉक्टर ने कहा था कि सीतो के लिए रोज एक पाव दूध। भगवती ने अपनी चारपाई पर लेटते हुए कहा, अब जब ट्यूशन के पैसे आए तो तुम मुझे ऊन ला देना, मैं आपको एक स्वेटर ही बुन दूं। इतनी ठंड कपड़ों में ही काट रहे हो, ईश्वर ना करे कोई हरज मरज हो गई तो। भगवती अपने बर्फ जैसे बिस्तर पर गुच्छा मुच्छा बनी कांप रही थी और कपकपी से उसकी आवाज में भी थी। अरे नहीं, मुझे स्वेटर नहीं चाहिए, मैं आज एक कोट ले आया हूँ। कोट कहाँ से? मुझे तो आपने दिखाया ही नहीं, और ले कैसे लिया? अभी तो तनख्वाह भी नहीं मिली, न ट्यूशन के पैसे। सीतो को फिर खांसी जोर से उठ गई। भगवती उसकी चारपाई पर उसकी छाती मलने चली गई। मास्टर ईश्वरदास ने कोट अपने घर के किसी प्राणी को नहीं दिखाया था। अगर वह कोट पहनकर आ जाता तो भगवती और सीतो के सिवा उसे और कोई शायद पहचानता भी नहीं। तीनों छोटे बच्चों को जब से कुछ होश आया तब से ही उन्होंने उसके पास कोट कभी नहीं देखा था। अपने विवाह पर उसने एक गर्म कोट सिलवाया था जो कितने ही बरस चला था, पर जब से देश आज़ाद हुआ था और वह लोग पाकिस्तान से इधर आए थे, वह गर्म कोट पाकिस्तान में ही रह गया था और उसके बाद नया कोट बन ही नहीं सका था। और आज वह कोट ले आया था, पर उसने वह कोट अपनी पत्नी को दिखाया नहीं। जो कोट पाकिस्तान में रह गया था, उसके विवाह का कोट, उसके बाईं ओर के कॉलर के पास शौकीन शहरी दर्जी ने फूल लगाने के लिए जगह बनाई थी। विवाह के कुछ दिनों के बाद ही उसकी पत्नी ने उसमें एक फूल लगाकर उससे पूछा था, इस फूल का नाम जानते हो? उसने जानते हुए भी नहीं में सिर हिला दिया था और तरुणी भगवती ने एक अदा से कहा था, इश्क पेचा। कैसी लाली थी वह जिसकी लहर तब उस समय उसके गालों पर फिर गई थी। इश्क पेचा। और कोट आज मास्टर ईश्वरदास ने भगवती को नहीं दिखाया था। अगले दिन से वह स्कूल से लौटते हुए सारे रास्ते यह कोट पहनकर आता था, पर घर की ओर मुड़ने वाली गली से पहले ही इसे उतारकर पुराने अखबार में लपेट लेता और घर में प्रवेश करते ही आंख बचाकर छिपा देता था, क्योंकि यह कोट उसने सिलवाया नहीं था, मांग कर लिया था। जब वह छुटपन से स्कूल में पढ़ता था, उसके पिता ने उसे कहानी सुनाई थी। एक लड़के ने किसी से पुरानी किताबें मांगकर पढ़नी शुरू की तो उसे तपेदिक हो गई। पुरानी किताबों से पुराने बीमार मालिक के तपेदिक के जर्रे पड़े हुए थे और छुटपन में ईश्वरदास ने जब एक बार अपने पड़ोस के एक लड़के से मांगकर कुछ मिठाई खाई थी तो उसके पिता ने पहले उसके दो थप्पड़ मारे और फिर मिठाई का थाल मंगाकर उसके सामने रखकर कहा था, खा ले, जो भी जी करता है खा ले, पर खबरदार जो किसी से मांग कर कुछ लिया। और यह गरम कोट उसने कल मांग कर लिया था। सीतों की खांसी कुछ मद पड़ी हुई थी। भगवती ईश्वरदास की चारपाई पर आ गई। तो दिखाओ किस रंग का कोट है, उधार ले आए हो कहीं से? नहीं, मैं तो तुम्हें ऐसे ही झिका रहा था। एक अखत पीड़ा से ईश्वरदास ने कहा, हमारे नसीबों में कहाँ है गरम कोट? साईं रक्षा करे, ऐसे तो मत कोसा करो अपने नसीबों को। भगवती ने बहुत दृढ़ता से कहना चाहा कि तू ना जाने क्यों उसका रोना ही छूट गया। भगवती बड़े मजबूत दिल की औरत थी। वह छोटी मोटी बात पर कभी नहीं रोई थी, पर इस समय ना जाने क्यों वह रुलाई नहीं रोक सकी और उसने अपना सिर अपने पति की छाती पर रख दिया। दोनों की छातियों के बीच बहुत पुरानी तप्पड़ जैसी रजाई थी और भगवती के गरम गरम आंसू पहले रजाई में सूखते रहे, फिर मास्टर के हाथों गिरते रहे और वह रोती रही। मास्टर ईश्वरदास ने बड़ी नरमी से अपने बच्चों की माँ को अपनी रजाई में कर लिया। नींद के समान ही रुलाई भगवती का अनायास आती रही। इतने दिनों में उसकी हड्डियों में जमी हुई बर्फ को जैसे यह रुलाई कुछ पिघला रही थी। हाड़ तोड़ घर का काम करके दुख रहे उसके अंगों को जैसे यह रोना सुखद प्रतीत हो रहा था और वह कितनी ही रजाइयों में लिपटी अलसाई पड़ी रही थी और रजाइयों में रुई नहीं, धूप भरी हुई थी। सवेरे तड़के स्कूल जाने के लिए जब मास्टर ईश्वरदास घर से निकला तो पुराने अखबार में लपेटा हुआ कोट उसने बगल में छिपा रखा था। बहुत ठंड थी, तब भी कोट उसने अपनी गली पार करके ही पहना। भले ही मांगा हुआ कोट था पर था खूब गर्म। राय साहब ने इन्हें कोट देते समय कहा था, यह राय साहब ने विलायत में सिलवाया था। राय साहब ने कहा था, अनपढ़ों के लिए सारे मुल्क ही विलायत है। यह ऑस्ट्रिया से सिलवाया था मैंने। मास्टर जी कभी सुना है आपने एक साइकोलॉजी की साइंस होती है, ऑस्ट्रिया में साइकोलॉजी के बड़े बड़े विद्वान रहते हैं। और राय साहब तब साइकोलॉजी की एक मोटी सी किताब लेकर अपने कमरे की ओर चले गए थे।
राय साहबनी एक देवी थी और अगर कोई देता तो मास्टर को कोट लेने का बिल्कुल साहस नहीं होता। परसों शाम झक्कड़ झंझा जैसा चल रहा था और वह ठंड में राम राम साथी करके मास्टर जी का जी ठीक भी नहीं था। रायजाद को पढ़ा चुकने के बाद बड़ी देर तक दहकती अंगीठी के सामने से उठने का उनका साहस नहीं हुआ। अंत में जब वह उठे तो बरामदे में ही लगातार कितनी ही छींकें आ गई और फिर एक चक्कर सा आ गया। संयोगवश तभी पास से राय साहब ने गुजरी। उसने पूछा, क्या बात है मास्टर जी? अरे नहीं, कुछ नहीं, ऐसे ही ठंड लग गई है, जी संभाल कर मास्टर जी ने कहा। और आपको जाना भी तो पूरे चार कोस है इस ठंड में, कोई कोट सोट पहनकर आया करे। मास्टर ने पहले राय साहब ने की ओर देखा, फिर आंखें झुका ली और ना जाने कैसे उनके मुंह से अनायास ही निकल गया, कोट तो माताजी मेरे पास है ही नहीं और स्वेटर भी नहीं है। मास्टर की आंखों में देखकर राय साहब ने कांप उठी थी। इससे पहले कभी मास्टर ने राय साहब ने को माताजी नहीं कहा था। यद्यपि वह कई बार सोचा करता था कि राय साहब ने की सूरत और सीरत दोनों ही उनकी मृत माँ से कितनी मिलती थी। वह उसे एक माँ के समान ही भीतर अंगीठी के पास ले गई थी और फिर स्वयं उसके लिए चाय भिजवाने के वास्ते रसोई की ओर चली गई। कुछ देर अकेला वह अंगीठी सेकता रहा, फिर एक नौकर उसे गरम गरम चाय और साथ में कुछ खाने को भी दे गया। मास्टर ने बहुत नानकुर की, पर नौकर ने कहा, बीबी जी का हुक्म है, और चाय का गिलास उसने अनमने ही हाथ में ले लिया। चाय पर मलाई की एक मोटी तह तैर रही थी। अभी चाय का गिलास समाप्त भी नहीं हुआ था कि राय साहब ने एक गर्म कोट लेकर आ गई। मास्टर जी, यह ले लीजिए आप। नहीं माता जी, नहीं नहीं, आप इसे माता जी का हुक्म ही समझ लें। और जैसे ड्रिल करते हुए बाएं या दाएं मुड़न का हुक्म सुनकर बिना सोचे मुड़ जाते हैं, वैसे ही मास्टर जी ने कोट ले लिया और कुछ भी तो नहीं कह सका था। धन्यवाद का एक शब्द भी नहीं। तभी राय साहब आ गए थे और ऑस्ट्रिया में कोट सिलवाने का और साइकोलॉजी का जिक्र हुआ था और परसों से ही यह कोट पहनकर वह घर जा रहा था। कल से यही कोट पहनकर वह घर से आ भी रहा था, पर घर में प्रवेश करने से पहले ही वह इस कोट को पुराने अखबार में लपेटकर छिपा लेता था और सवेरे घर से बाहर जाकर पहनता था। स्कूल के और मास्टरों को, जिनमें के अधिकांश उसके समान ही कोट के बिना थे, उसने इस कोट के बारे में कुछ झूठ मूठ बतला दिया था, पर भगवती को क्या बताए। रोज वह सोचता, ऐसे समझाए नहीं ऐसे समझाए, पर अंत में घर की दहलीज के बाहर ही वह कोट को पुराने अखबार में लपेट लेता और घर जाकर चोरी के माल की तरह छिपा देता। कल उसने यह कोट राय साहब ने को लौटा देने का फैसला कर लिया था, पर जब उसने शाम को पढ़ा चुकने के बाद रायजादे से राय साहब ने के बारे में पूछा तो रायजादे ने बताया था, माताजी मामा जी के पास अमृतसर एक हफ्ते के लिए गई हैं और वह यह कोट माता जी को ही तो लौटा सकता था, माता जी का हुक्म ही समझ लें।
और किसी को तो नहीं दे सकता था। और अब वह उनके अमृतसर से लौटने की प्रतीक्षा कर रहा था। एक सप्ताह अभी था, इतने दिन बाद कहीं वह कोट वापस लेने से इनकार न कर दे, तब वह सीतो को की माँ को कैसे समझाए। और एक सप्ताह दोनों समय पुराने अखबार में छिपाकर वह कोट ले जाता। इस कोट ने एक जाल सा मास्टर ईश्वरदास के इर्द गिर्द बुन दिया था। उसने इस जाल में से अपने आप को झंझोड़ कर किसी और तरफ ध्यान लग, ध्यान लगाने का जतन किया। रायजादा की ट्यूशन शुरू हुए पंद्रह दिन हो गए थे और अभी ढाई महीने इस ट्यूशन को और चलाना था। पंद्रह रुपया मासिक, पंद्रह दिया पैंतालीस और पूरे पैंतालीस रुपये मार्च में परीक्षाओं के नज़दीक उसे मिल जाएंगे। इस बार सीतो का ऑपरेशन अवश्य करवाना है और सीतो की माँ के लिए रजाई भी अवश्य बनवा लेनी है। रोई तो भगवती ने बचा बचा कर इकट्ठी कर ही ली है। स्कूल पहुंचकर लड़कों को पढ़ाते हुए ईश्वरदास का कोट का कोई ख्याल नहीं आया, पर आज जब भी कक्षा से किसी की खांसी उठती तो सीतो उसकी आंखें सामने आकर खड़ी हो जाती। सीतो, सीतो बेटा, तू अब जरा चिंता मत कर, अब के परीक्षाओं के बाद तेरा ऑपरेशन जरूर करा दूंगा, वह मन ही मन अपनी आंखों के सामने फिरती हुई सीतो से कहता। पंद्रह तिये पैंतालीस, पंद्रह चौके साठ, हाँक लगाकर लड़के पहाड़े याद कर रहे थे। पंद्रह तिये पैंतालीस और मास्टर ईश्वरदास सोचता रहा, जनवरी पंद्रह रुपये, फरवरी तीस रुपये, मार्च पैंतालीस, रजाई जरूर, ऑपरेशन जरूर होगा। संध्या समय ट्यूशन पढ़ाते हुए रायजादा में उसे कुछ तब्दीली महसूस हुई। बहुत शरीफ तो वह पहले से ही नहीं था, पर आज उसकी आंखों में शैतानी भरी हुई थी। ईश्वरदास ने सोचा, माँ घर पर नहीं है इसलिए शायद उद्दंड हो गया है। मास्टर ने चुपचाप उसकी गणित के प्रश्नों की कॉपी को जांचना आरंभ किया, किंतु रायजादा निश्चल नहीं बैठा और मास्टर के कोट को हाथ से छूता रहा। फिर अचानक ही उसने पूछा, मास्टर जी, आज डैडी ने मुझे एक मैगजीन दिया था, उसमें एक बड़ा उम्दा जोक था, आपको सुनाऊं? मास्टर ने कॉपी से आंखें उठाए बिना ही कहा, सुनाओ। एक मास्टर ने क्लास में एक लड़के के से सवाल गलत हल करने पर कहा, कान पकड़ लो। लड़के ने झट मास्टर के दोनों कान पकड़ लिए और रायजादा खूब जोर जोर से हंसने लगा। फिर रायजादा ने मास्टर से कहा, एक सवाल आपसे पूछूं, पर हिसाब का नहीं है, बताएंगे? और रायजादा ने इस बार मास्टर की ओर से हाँ की प्रतीक्षा किए बिना ही सवाल पूछ लिया, भला मास्टर और नौकर में क्या अंतर होता है? रायजादा ने यह प्रश्न किया ही था कि एक नौकर मास्टर ईश्वरदास को बुलाने आ गया। मास्टर जी, राय साहब ने आपको बुलाया है अंदर। मास्टर नौकर के पीछे पीछे हो लिया। राय साहब गोल कमरे में अपने दोस्त यारों के साथ बैठे ताश खेल रहे थे। इस कमरे में के दूसरे कोने में नौकर मास्टर जी को खड़ा कर गया था। बड़ा ही शानदार कमरा था। एक बार बचपन में मास्टर ईश्वरदास लाहौर के अजायब घर देखने गया था। अजायब घर के समान ही सजा हुआ था यह कमरा। दो अंगीठियां जल रही थी और गर्मियों जैसी गर्माई थी। नौकर ने जाकर राय साहब को सूचना दी। उन्होंने कुछ देर प्रतीक्षा करने का संकेत दिया। ताश की बड़ी मुश्किल चाल थी शायद, वह सोच रहे थे। मास्टर ईश्वरदास जहाँ खड़ा हुआ था, उसकी बाईं ओर एक बहुत बड़ी शीशी वाली अलमारी थी और इस अलमारी में इतनी सारी पुस्तकें थीं और उसके स्कूल की लाइब्रेरी में भी उतनी नहीं थी। अलमारी के एक और अंग्रेजी में छपा हुआ एक लेबल लगा हुआ था, साइकोलॉजी। पुस्तकों की ओर से हटकर मास्टर ईश्वरदास राय साहब की ओर हो रही बातें सुनने लगे। राय साहब, आजकल बहुत ठंड पड़ रही है, दो दो स्वेटर, कोट और ओवरकोट फिर भी तीर की तरह भेजती है। लो भोले बादशाहों, आप भी तो कुएं के मेंढक ही हो, यह भी कोई ठंड है? ना कुछ पीने का मजा ना कुछ खाने का। ठंड तो ऑस्ट्रिया में पड़ती है। जनवरी 1930 का जिक्र है जब मैं वियना में था। मास्टर ईश्वरदास जिस कालीन पर खड़ा था उसमें उसके पैर धंसते जाते थे। और कितना बड़ा था यह कालीन, तीन रजाइयों जितना, नहीं तीन से भी बड़ा, चार रजाइयों जितना, चार रजाइयाँ, चौथी माँ, चौथी सीतों की माँ के लिए। राय साहब मास्टर के निकट आ गए। मास्टर ईश्वरदास ने हाथ जोड़ लिए। यहाँ बैठ जाइए मास्टर जी। राय साहब ने स्वयं बैठकर बराबर की कुर्सी की ओर संकेत करते हुए कहा, जो बातें मुझे आपसे आज करनी है वह कुछ मुश्किल जरूर है, पर खैर जो होना ही चाहिए उसे तो कहना ही पड़ेगा। आप बैठते क्यों नहीं? मास्टर ईश्वरदास बैठ गए। जिस कुर्सी पर वह बैठा था उसकी गद्दी उसे अपने घर की सब रजाइयों से मोटी और कहीं नरम प्रतीत हुई। वह सामने वाली अलमारी में कितनी किताबें आप देख रहे हैं? सब साइकोलॉजी की किताबें हैं और यह मैंने दिखावे के लिए नहीं रखी हैं, मैंने सब पढ़ी हैं और एक तरह से इनकी इनकी मैंने अंक भी निकाल रखा है, अंक, और यह अंक मैं अपनी रोजाना ज़िंदगी में इस्तेमाल करता हूँ। राय साहब यहाँ कुछ रुके और उन्होंने मास्टर जी को और देखा और अपनी बात जारी करके रखी। आज की यह कहानी मैं यहाँ पर समाप्त नहीं कर रही हूँ। इसका अंत क्या होना चाहिए यह आप मुझको कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा। इसके, इस कहानी का अंत इस कहानी में जो मैंने कहा है उसी में छुपा हुआ है। तो इस कहानी का अंत आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझको लिखकर बताइएगा। धन्यवाद।